आपदा क्या है? आपदा एक प्रकार की बड़ी व्यवधान और समस्या है जिसे रोकना बहुत ही मुश्किल होता है और ये कुछ समय के लिए होता है और सब कुछ खराब कर देता है। इसमें किसी भी समुदाय के काम को, शरीर को, आर्थिक रूप से या पर्यावरण को हानि हो सकती है और इसका प्रभाव इतना अधिक होता है कि उसे संभालना मुश्किल हो जाता है और बहुत स्तर पे हानि हो जाती है। आपदा कई प्रकार की होती है, जैसे कि प्राकृतिक आपदा, किसी प्रकार का हमला करने से, कोई छोटी सी गलती से होने वाला बड़ा नुकसान होना आदि। आपदा किसी भी प्रकार की हो सकती है, या तो मानव निर्मित या प्राकृतिक। ग्लोबल वार्मिंग और पर्यावरण में विभिन्न बदलावों के कारण दुनिया भर में सुनामी, भूकंप, तूफान, बाढ़ आदि जैसी प्राकृतिक आपदाएँ होना आम हो गया है। हालांकि आपदा प्रबंधन अध्ययन की एक शाखा है जो लोगों को आपदा प्रबंधन में मदद करता है। यह महत्वपूर्ण है कि हम में से प्रत्येक व्यक्ति आपदा की स्थिति में कुछ सामान्य समझ को लागू करे। आपदा प्रबंधन लोगों को आत्मविश्वास देता है और आपदा के समय समाज को मजबूत बनाता है। आपदा प्राकृतिक या मानव निर्मित हो सकती है। आपदा प्रबंधन एक ऐसा अधिकार है जिसे आदर्श रूप से समाज और समुदाय की सहायता के लिए विकसित किया गया है। इसे लोगों को मानव निर्मित या प्राकृतिक आपदाओं की पूरी प्रक्रिया, ऐसी आपदाओं और उनके परिणामों से निपटने की प्रक्रिया को जानने में मदद मिलती है। प्राकृतिक आपदा है क्या? इस प्रकार की आपदा में कभी कोई बड़ा तूफान आ जाता है या मूसलाधार बारिश होने से बाढ़ आ जाती है, भूकंप आ जाता है, सुनामी आ जाती है आदि। इसमें किसी व्यक्ति का कोई हाथ नहीं होता, ये स्वयं प्राकृतिक होता है, जिसमें जानवर, इंसान को आर्थिक और शारीरिक रूप से कष्ट झेलना पड़ता है, जैसे सूखा। इसमें कभी-कभी पानी की कमी हो जाती है और पानी बरसना बंद हो जाता है और गर्मी बहुत तेज़ी से होती है, जिससे कि कुएँ, नल, जम्मे आदि सूख जाते हैं और पानी मिलने के सारे रास्ते बंद हो जाते हैं। ऐसे में जानवर, बच्चे, बूढ़े और सभी लोग प्यास से और सूखे से त्रस्त होने लगते हैं और भारी नुकसान झेलते हैं।
भूकंप, इस केस में अचानक से भूकंप आ जाता है, जिससे कि पूरी धरती हिलने लगती है और इमारतें, घर, स्कूल, होटल, दुकानें सब कुछ गिरने लगता है, जिसमें बहुत लोग दबके मर जाते हैं और यदि जान भी बच भी जाती है तो आर्थिक रूप से नुकसान का सामना करना पड़ता है। सुनामी, इस केस में समुद्र किनारे स्थित राज्यों को बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता है। इसमें अचानक से तूफान आ जाता है और समुद्र की लहरें बहुत तेज हो जाती हैं और वो लोगों के घर, सामान, इमारतें सब कुछ डुबो देती है, जिसमें जान, धन आदि का बहुत नुकसान होता है। बाढ़, इसमें किसी भी जगह मात्रा में अधिक बारिश हो जाती है तो सब कुछ डूबने लगता है, जिससे लोगों के घर, सामान, जान आदि को बहुत नुकसान झेलना पड़ता है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान का गठन संसद के अधिनियम के अंतर्गत भारत और अन्य क्षेत्र में क्षमता विकास के लिए एक प्रमुख संस्थान के रूप में अपनी भूमिका निभाने के उद्देश्य के साथ किया गया है। और इस दिशा में प्रथम प्रयास सेन उन्नीस सौ पंचानवे में राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन केंद्र के गठन के साथ आरंभ हुआ, जो आगे चलकर अपने नए नाम राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान के रूप में प्रशिक्षण एवं क्षमता विकास के लिए विकसित हुआ। आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के अंतर्गत राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान को आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में मानव संसाधन विकास, क्षमता निर्माण, प्रशिक्षण, अनुसंधान, अभिलेखन एवं नीतिगत पैरवी के लिए नोडल एजेंसी के रूप में जिम्मेदारी सौंपी गई है। एनआईडीएम लगभग सभी राज्यों में स्थापित आपदा प्रबंधन केंद्रों को सहयोग प्रदान करता है। ऐसे अधिकांश केंद्र राज्यों के प्रशासनिक प्रशिक्षण संस्थान में स्थित है। आपदा प्रबंधन केंद्र की कई कार्यक्रमों का खर्च एनआईडीएम द्वारा वहन किया जाता है। वर्तमान में 29 ऐसे केंद्र स्थापित किए जा चुके हैं और कुछ स्थापित किए जाने की प्रक्रिया में हैं। आपदा प्रबंधन केंद्र का प्रशिक्षण कार्यक्रम एनआईडीएम द्वारा आयोजित वार्षिक प्रशिक्षण सम्मेलन के दौरान आपसी परामर्श के माध्यम से तैयार किया जाता है। वार्षिक प्रशिक्षण सम्मेलन में राज्यों के राहत आयुक्त, प्रशासनिक प्रशिक्षण संस्थान के महानिदेशक एवं भारत सरकार के संबंधित नोडल मंत्रालयों एवं विभागों के प्रतिनिधियों द्वारा भाग लिया जाता है। Thank you.